Hello everyone, welcome to Convert Education. हम लोग बंगाल शैली के कलाकारों के क्रम में आज हम लोग देखेंगे नंदलाल बसु। गाइस, अगर आप लोग को क्लास लंबी लगती हो तो आप लोग देखा करिए, पढ़ो यार जीरो से शुरू से अंत तक। अगर मान लीजिए जैसे नंदलाल बसु पढ़ रहे हैं तो नंदलाल बसु को इस तरह पढ़िए कि एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आपसे छूटे ना। अगर एक भी क्वेश्चन छूट जाएगा, अगर सिलेक्शन एक क्वेश्चन से रुकता है तो बहुत प्रॉब्लम होती है। इसलिए अगर आप लोगों को क्लास लंबी लग रही है तो इस इसका मतलब ये है कि इन ये जो कलाकार हैं ये ज़्यादा बड़े कलाकार हैं और इनके बारे में शुरू से अंत तक जो मैं पढ़ा रहा हूँ एक एक पॉइंट एग्जाम की दृष्टि से बहुत सक्सेसफुल होने वाले हैं। आइए नंदलाल बसु को देखते हैं। अगर क्लास लंबी होती है तो इसका मतलब ये कुछ ऐसे ही काम किए हैं तब क्लास बड़ी हो रही है। अगर दोस्त, अगर हमारी क्लास आप लोगों को अच्छी लगती हो तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करिए Convert Education को, और शेयर करिए, लाइक करिए और अपने दोस्तों के पास शेयर ज़रूर करिए। अगर क्लास अच्छी लग रही है आप लोगों को, सक्सेसफुल हो रही है, अगर आपके काम के लिए है तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। आइए नंदलाल बसु को देखते हैं। क्लास हो सकती है आज ज़्यादा कुछ बड़ी हो तो आप लोग चिंता ना करिए, कोशिश करेंगे हम जल्द से जल्द मतलब ख़त्म करने के लिए। तो दोस्तों आइए देखते हैं, ये नंदलाल बसु हैं, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द इंडिया आप लोग देख रहे हैं, ठीक। आइए इसके बारे में देखते हैं आगे। नंदलाल बसु का जन्म देखते हैं। दोस्तों ये गूगल का है, यही जन्म एवं तारीख और समय तीन दिसंबर अठारह सौ बयासी खड़गपुर, मृत्यु सोलह अप्रैल उन्नीस सौ छड़सठ शांति निकेतन कोलकाता। शिक्षा government college of art and craft. माता पिता हो गए, इनका पद्म विभूषण हो गया और नाती पोते हो गए। आइए नंदलाल बसु से स्टार्ट करने से पहले इनके बारे में थोड़ी कहानी के रूप में जान लेते हैं जो दिमाग में हम लोगों को बैठ जाए। नंदलाल बसु जो हैं अठारह सौ बयासी से उन्नीस सौ छड़सठ तक इनकी यात्रा रही। जन्मतिथि के बारे में विद्वानों में मतभेद भी है। इनके जन्म जन्मतिथि के बारे में विद्वानों में मतभेद भी है। कुछ इनकी जन्मतिथि तीन सितंबर उन्नीस सौ बयासी और कुछ ही विद्वान तीस तीन दिसंबर उन्नीस सौ तिरासी मानते हैं।
रीता प्रताप में दोनों दिए गए हैं, उन्नीस सौ अठारह सौ बयासी और अठारह सौ तिरासी। इनके पिता का नाम पूर्णचंद था, पूर्णचंद बसु थे, जो बिहार के खड़गपुर के स्थापत्य शिल्पी थे। और इनकी माता सुरुचि क्षेत्रमणि थी। इनकी माता सुरुचि क्षेत्रमणि थी। बचपन से कला में इनकी रुचि थी। नंदलाल बसु की बचपन से ही कला में इनकी रुचि थी। संभवतः ये अपने माता पिता से ही सीखे थे कला। जब ये आठ वर्ष के थे तब इनकी माता का देहांत हो गया था और जब ये सोलह वर्ष के हुए तो इन्होंने माध्यमिक शिक्षा पास करके तब ये कलकत्ता गए। सोलह वर्ष में माध्यमिक शिक्षा मतलब हाई स्कूल पास करके तब इन्होंने कलकत्ता गए थे हाई स्कूल पास करने के बाद। यहाँ जब इन्होंने गए वहाँ जनरल असेंबली कॉलेज में शिक्षा ली कोलकाता में शुरू में। फिर संस्कृत व्याकरण पढ़ते हुए भी आड़ी तिरछी रेखाएं बनाते थे नंदलाल बसु। इंटर की परीक्षा में फेल हो गए। कोलकाता में इन्होंने इंटर की परीक्षा में फेल हो गए, तब घर वापस चले आए और घर वाले इनको हार के वजह से इनको वाणिज्य कॉलेज में दाखिले दिलवा दिए कॉमर्स में। ठीक, वाणिज्य कॉलेज में इनका दाखिले दिवा दिए कॉमर्स से, और उसमें भी इन्होंने फेल हो गए। जब इनकी उम्र तीस साल के हुए तो इन्होंने कलकत्ता स्कूल ऑफ आर्ट में दाखिला लिया। तीस वर्ष के जब हुए तो कलकत्ता स्कूल ऑफ आर्ट में दाखिला लिया। उस समय जब इन्होंने दाखिला लिया था तो इस समय ई बी हैबल उस विद्यालय के प्रिंसिपल थे और अवनींद्र नाथ टैगोर वाइस प्रिंसिपल थे उसी विद्यालय में। नंदलाल महाश्वेत का चित्र लेकर गए सिफारिश के लिए कि हमारा एडमिशन हो जाए। जब ई बी हैबल ने इनका चित्र देखा तो उन्होंने इनका एडमिशन ले लिया विद्यालय में नंदलाल बसु का। कम उम्र में ये प्रसिद्ध चित्र सती और नौका बिहार बनाया। इन्होंने कम उम्र में ही प्रसिद्ध चित्र सती और नौका बिहार बनाया। माइकल एंजेलो और राफेल के चित्रों की प्रतिलिपियां बनाई थी इन्होंने। माइकल एंजेलो और राफेल के चित्रों की इन्होंने प्रतिलिपियां बनाई थी। राजा रवि वर्मा के चित्रों से ये काफ़ी प्रभावित थे नंदलाल बसु। सन 1917 में इन्होंने अवनींद्रनाथ ठाकुर से शिक्षा दीक्षा जब प्राप्त करने के बाद इन्होंने कलकत्ता में गुरु रविंद्रनाथ द्वारा स्थापित विचित्रा नामक शिल्पी केंद्र में और oriental school school of art arts के इन्हें प्रिंसिपल बनाया गया। कहाँ कहाँ? विचित्रा नामक शिल्पी केंद्र था और ओरिएंटल स्कूल ऑफ आर्ट में इन्हें प्रिंसिपल बनाया गया।
और इन्होंने अपने संस्था में ही गीतांजलि आदि रचनाओं के लिए इन्होंने चित्र बनाए। 1922 ईस्वी में Indian Society of Oriental Art of की नौकरी छोड़कर 1922 में Indian Society of Oriental Art की नौकरी छोड़ दी। रविंद्रनाथ इन्हें विश्व भारती कला भवन का अध्यक्ष बनाकर शांति निकेतन ले गए। रविंद्रनाथ इन्हें विश्व भारती कला भवन का अध्यक्ष बनाकर इन्हें शांति निकेतन ले गए। यहाँ पर कला भवन के अध्यक्ष के रूप में इनकी नियुक्ति मिली शांति भवन में, शांति निकेतन में। सन 1924 में रविंद्रनाथ टैगोर के साथ इन्होंने बर्मा, मलाया, चीन, जापान की यात्रा की। सन 1924 में। कब? 1924 में यात्रा की रविंद्रनाथ टैगोर के साथ। इन्हीं चार महीने में वहाँ इन्होंने उन देशों के चित्रण पद्धतियों का अध्ययन किया। कहाँ कहाँ का? बर्मा, मलाया, चीन, जापान। 1924 में गए थे, वहाँ चार महीने रुके थे और इन वहाँ के चित्रों की पद्धतियों का अध्ययन किया। कला भवन में रहकर आसपास के जो गांव थे वहाँ का इन्होंने चित्र बनाया, जिनमें से संथाल बनाया था, स्त्री पुरुष बनाया था और कन्याएं बनाए थे इन्होंने। चौहत्तर की वर्ष की आयु तक इन्होंने शांति निकेतन में रहे और साथ ही यहाँ पर मंच सज्जा सजावट में अपना सहयोग देते रहे और गहरे रंगों और कृत्रिम रूपों से बेहद ये परहेज करते थे। गहरे रंग और कृत्रिम रूप से बेहद ये नाखुश रहते थे। नंदलाल बसु हर समय मौलिकता पर जोर देते थे। और इनका चित्र बनाने का माध्यम क्या था? माध्यम कुछ तो रहा होगा। बसु ने टेम्परा, वाश, जल रंग, पेंसिल, स्याही, रंगीन pen, lino cut, dry point, mount board पर टेम्परा पर इन्होंने इतने पद्धति माध्यम से चित्र बनाए थे। और लगभग इन्होंने दस हजार दस हजार से अधिक चित्र बनाए हैं। पेंसिल रंगों एवं ब्रुश द्वारा अनेक कार्डों पर चित्र तैयार करते थे। पेंसिल और रंग के जो ब्रुश होते हैं उससे इन्होंने अनेक कार्ड तैयार करते थे, जिनको ये मित्रों, छात्रों और शिक्षकों को भेजते थे बनाकर। जो कार्ड इन्होंने बनाते थे अपने मित्र, शिक्षक, छात्रों को देते थे। और यह जाने से पहले रवि नंदलाल बसु एक चीज़ और कहे थे, इन्होंने एक कथन कहा था, कला तभी जिंदा रह सकती है जब वह प्रगतिशील हो और उसमें अजंता या विलायत कहीं से भी चोरी न की गई हो। ये नंदलाल बसु का वाक्यांश था।
फिर इन्होंने चित्र क्या क्या बना, 1907 में सती बनाई थी। 1908 में Indian society of oriental art की प्रथम प्रदर्शनी में इन्होंने दो चित्र बनाए थे 1908 में। पहला था चिता पर पढ़ती हुई सती और दूसरा था सती का देह त्याग प्रदर्शित किया था इन्होंने। और इनके चित्र और क्या क्या थे, भीष्म प्रतिज्ञा थे, सावित्री और यम था, नौका विहार था, ये तमाम चित्र से बनाए थे। और ये स्वाधीनता आंदोलन में बहुत सक्रिय रहते थे। 1908 में उत्तरी और दक्षिणी भारत का भ्रमण भी किया था इन्होंने। 1908 में इन्होंने उत्तरी और दक्षिणी भारत का भ्रमण भी किया था। और उसी समय जब इन्होंने भ्रमण कर रहे थे तभी इन्होंने वहाँ कर्ण और सूर्य पूजन चित्र बनाया था। जब उत्तर और दक्षिण भारत का इन्होंने भ्रमण कर रहे थे तभी इन्होंने सूर्य पूजन और कर्ण का चित्र बनाया था। और एक गांधी जी से अत्यधिक प्रभावित थे और बापू की तरह ये स्वयं भी चरखा काटते थे। और असहयोग आंदोलन और 1930 में नमक आंदोलन में भाग भी लिया था इन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ। असहयोग आंदोलन, नमक आंदोलन इन्होंने भाग भी लिया था। उसी वर्ष डंडी कूच जो चित्र बनाया था वो सबसे श्रेष्ठ चित्रों में गिना जाता है। डंडी कूच जो इन्होंने चित्र बनाया था नमक आंदोलन का, वो इनके श्रेष्ठ चित्रों में गिना जाता है। अन्य अन्य नेताओं के साथ भी इनका अच्छा संबंध था। जैसे अन्य नेताओं में कौन कौन थे, नेहरू जी थे, सरदार पटेल थे, भूला भाई देसाई थे। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के आग्रह पर ये चित्र साधना घर के लिए मत करो के आह्वान पर बसु ने अनेक चित्रों का निर्माण किया था। महात्मा गांधी के कहने पर इन्होंने साधना घर के लिए मत करो के आह्वान पर बसु ने अनेक चित्रों का निर्माण किया था। लखनऊ में कांग्रेस अधिवेशन में छात्रों के साथ इन्होंने मिलकर भारत कला प्रदर्शनी आयोजित की थी। जब कांग्रेस का अधिवेशन लखनऊ में चल रहा था, इन्होंने अपने दोस्तों के साथ, छात्रों के साथ मिलकर इन्होंने कला, भारत कला प्रदर्शनी का आयोजन किया था। 1937 में नंदलाल बसु, 1937 से 38 तक इन्होंने हरपुरा हरपुरा में जब कांग्रेस का अधिवेशन चल रहा था तब यहाँ ने पोस्टर बनाए थे। फिर हरपुरा कांग्रेस के पंडाल को भी सजाया था इन्होंने। हरपुरा कांग्रेस के पंडाल को इन्होंने भी सजाया था।
उसके बाद इन्होंने पल्ली अधिवेशन में किसान जीवन का चित्रण किया है। पल्ली अधिवेशन में किसान जीवन का चित्रण किया और स्वाधीन भारत के संविधान की पांडुलिपियाँ का अंकन भी इन्हीं ने अपने निर्देशन में हुआ था। संविधान के पन्नों को इन्होंने सजाया था। संविधान की पांडुलिपियों का अंकन भी इन्होंने अपने निर्देशन में किया था। और इन्होंने भित्ति चित्र क्या क्या बनाए थे? कला भवन, शांति निकेतन तथा बड़ौदा के कीर्ति मंदिर में देखने को मिलता है। इनका कला भवन में और शांति निकेतन तथा बड़ौदा के कीर्ति मंदिर में देखने को मिलता है इनका भित्ति चित्र, जिस पे अजंता का प्रभाव स्पष्ट रूप से दिखाई देता है। भित्ति चित्र में कला भवन, शांति निकेतन तथा बड़ौदा के कीर्ति मंदिर में इनका भित्ति चित्र देखने को मिलता है, जिसमें अजंता का प्रभाव स्पष्ट रूप से दिखाई देता है। 1916-17 में वैज्ञानिक जगदीश चंद्र बसु के निमंत्रण पर कोलकाता के पैतृक निवास पर सुरेंद्र नाथ के साथ मिलकर भित्ति चित्र बनाए थे। 1916-17 में वैज्ञानिक जगदीश चंद्र बसु के निमंत्रण पर इन्होंने कोलकाता के पैतृक निवास पर सुरेंद्र नाथ के साथ मिलकर भित्ति चित्र बनाए थे। विज्ञान मंदिर कोलकाता में भी इन्होंने भित्ति चित्र बनाए थे। 1921 में बाघ गुफा की अनुकृतियाँ बनाए थे और शांति निकेतन में पुरातन पुस्तकालय भवन की दीवारों पर सज्जित किया था इन्होंने। और 1928 में शांति निकेतन में हल कृष्ण उत्सव की स्मृति में इतावली भित्ति लेप चित्रशैली एवं मिसाल भित्ति चित्र बनाए थे इन्होंने। 1928 में शांति निकेतन में हल कृष्ण उत्सव की स्मृति के में इतावली भित्ति लेप चित्र शैली में विशाल भित्ति चित्र बनाए थे। 1933 में पुराने पुस्तकालय के भवन में भूमतल मतलब फर्श के सामने वाली दीवार पर राजस्थानी शैली के चित्र बनाए थे 1933 में। उन्नीस सौ उनतालीस में बड़ौदा के महाराज ने कीर्ति मंदिर की साज सज्जा के लिए इन्हें बुलाया और गंगावतर चित्र की रचना की इन्होंने। उन्नीस सौ उनतालीस में बड़ौदा के महाराज कीर्ति मंदिर की साज सज्जा के लिए इन्हें बुलाया था तो इन्होंने गंगा अवतरण चित्र बनाया था। 1942 में शांति निकेतन में चीनी भवन की दीवार को सजाने के लिए जलता देवदर और नटी की पूजा भित्ति चित्र की इन्होंने रचना की थी। 1942 में शांति निकेतन में चीनी भवन की दीवार को सजाने के लिए जलता देव देवदार और नटी की पूजा। अच्छा, इनका कला लेखन क्या क्या है देखा जाए।
कला लेखन, शिल्प कला रूपावली, शिल्प कथा, उत्तर भारत की यात्रा के दौरान सारनाथ की, इनका दो हैं। देखिए, एक शिल्प कला रूपावली है और एक शिल्प कथा है। और उत्तर भारत की यात्रा के दौरान सारनाथ की बुद्ध प्रतिमा से प्रभावित होकर उस पर इन्होंने एक लेख लिखा, और भी डॉक्टर आनंद कुमार स्वामी के साथ ही लिखे थे। Myths and legends, myths and legends of Hindus and Buddhist ग्रंथ लिखा है, जो सज्जा भी इन्होंने की थी। क्या क्या लिखा है? Myths and legends of Hindus and Buddhist ग्रंथ लिखी है इन्होंने। 1940 में सजावटी कला इन्होंने बनाई है। 1940 में सजावटी कला इन्होंने बनाई है। 1940 में सजावटी कला बनाए। 1943 में कला एक साधना और प्रबुद्ध भारत इन्होंने बनाई थी दो। 1948 में इन्होंने देश में शिल्प गुरु अवनींद्र नाथ ठाकुर का लेख प्रकाशित किया था 1948 में। और इनका चित्र संग्रहालय कहाँ है, इनका चित्र रखा कहाँ गया है, अगर आप लोग को देखने की ज़रूरत हो तो कहाँ मिलेगा। आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली में दिखाई देगा, भारत कला भवन भोपाल में दिखाई देगा, काशी हिंदू विश्वविद्यालय वाराणसी में दिखाई देगा, कला भवन शांति निकेतन एवं अन्य व्यक्तिगत संग्रहों में उपलब्ध है इनके कला। और इनको पुरस्कार सम्मान क्या क्या मिला है देख लेते हैं। 1950 में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय डीलिट की उपाधि मिली थी। उन्नीस सौ बावन में विश्व भारती ने देशोत्तम पुरस्कार दिया था। उन्नीस सौ तिरपन में शांति निकेतन ने इनको सम्मान में अर्धदान उत्सव का आयोजन किया था उन्नीस सौ तिरपन में शांति निकेतन। उन्नीस सौ चौवन में भारत सरकार पद्म विभूषण दिया था। उन्नीस सौ छप्पन में ललित कला अकादमी नई दिल्ली ने अधिसदस्य चुना था इनको छप्पन में। उन्नीस सौ सत्तावन में कोलकाता विश्वविद्यालय ने बसु को डीलिट दी थी। उन्नीस सौ अट्ठावन में ललित कला कोलकाता रजत जयंती पदक दिया था नंदलाल बसु को। उन्नीस सौ तिरसठ में रविंद्र भारती विश्वविद्यालय डिलीट दी थी उपाधि इनको। उन्नीस सौ पैंसठ में इन्होंने एसी एशियाटिक सोसाइटी कोलकाता रविंद्र शताब्दी पदक दिया था इनको। ओरिएंटल सोसाइटी ऑफ आर्ट द्वारा पाँच सौ रुपये का इनको पुरस्कार मिला था। यह पुरस्कार की राशि से इन्होंने उत्तर भारत के बनारस, मथुरा, वृंदावन का इन्होंने यात्रा किया था, भ्रमण किया था। और वहाँ भ्रमण करते वक्त वहाँ पर इन्होंने स्थापत्य कला और मूर्त कला का अध्ययन किया। कहाँ कहाँ? बनारस का यात्रा किए थे, मथुरा, मथुरा और कहाँ किए थे? वृंदावन। पहले भारतीय चित्रकार थे जिनकी कलाकृतियां पर सर्वप्रथम रंगीन वृत्त चित्र तैयार किए हैं। ये ऐसे पहले भारतीय चित्रकार हैं जिनकी कलाकृतियां पर सर्वप्रथम रंगीन वृत्त चित्र तैयार किए गए हैं। और ये इन्होंने एक अच्छे शिक्षक भी थे। नंदलाल बसु एक अच्छे शिक्षक भी थे, ये अच्छे कला शिक्षक थे। अपने और विद्यार्थियों के मध्य की दूरी लगभग नहीं के बराबर ही रखते थे। यही कारण था कि वे एक लोकप्रिय शिक्षक रहे। देश की अनेक प्रतिभाएं आपके निर्देशन में कला शिक्षा प्राप्त की थी नंदलाल बसु के। अपने शिष्यों को उनकी पूर्ण स्वतंत्रता शैली अपनाने के लिए ये प्रेरित करते थे। अपने शिष्य को हर समय स्वतंत्र कर देते थे, उनकी जिस शैली में उनको बनाना हो चित्र बनाएं। प्रत्येक विद्यार्थी को उनके जन्मदिन की खुशी में नया कार्ड बनाकर देते थे नंदलाल बसु। और परंतु विद्यार्थियों से यह आशा भी ये अपेक्षा करते थे कि उन्होंने अपना नया कार्ड चित्र भेजने का दायित्व तो निभाएंगे, हमारे पास भेजेंगे वो भी। और इनकी मृत्यु देख लेते हैं। इनकी मृत्यु 16 अप्रैल उन्नीस सौ छाछठ में हो गई थी। आइए जो छूटा होगा क्विक रिवीजन में देख लेते हैं। और दोस्तों अगर हमारी क्लास आप लोगों को अच्छी लगती हो तो हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों के पास शेयर करिए और शुरू से अंत तक देखिए। अगर एक भी क्वेश्चन छूट जाएगा एग्जाम में तो प्रॉब्लम खड़ी हो जाएगी। आइए की पॉइंट्स देखते हैं इनके बारे में। जो भी छूटा होगा क्विक रिवीजन में हम लोग कवर कर लेंगे। चलिए देखते हैं। nandalal bose का जन्म कहाँ हुआ था? अठारह सौ बयासी में हवेली खड़गपुर ग्राम जिला मुंगेर बिहार में। nandalal bose के प्रमुख रूप से कला के किस क्षेत्र में विख्याति प्राप्त है? चित्रकारी में। nandalal bose के माता और पिता का क्या नाम था? माता क्षेमा मणि और पिता पूर्णचंद्र बोस थे। nandalal bose के पिता पूर्णचंद्र बोस पेशे से क्या थे? जिला मुंगेर स्थित हवेली खड़गपुर तहसील के दीवान थे। nandalal bose कितने वर्ष की आयु के थे जब इनकी माता का देहांत हो गया था? आठ वर्ष। आठ वर्ष। अवनी बाबू ने अपनी आत्मकथा जोड़ो सांको धारे में nandalal bose के किस चित्र की काफी प्रशंसा की थी? उमा की तपस्या का चित्र था। nandalal bose ने शुरुआती काम किस रूप में सीखा था? मॉडलिंग।
शांति निकेतन में किस कलाकार को मास्टर मोसाय, शांति निकेतन में किस कलाकार को मास्टर मोसाय के नाम से जाना जाता है? nandalal bose को। nandalal bose ने सिस्टर निवेदिता की किस पुस्तक के चित्रों की साज सज्जा की थी? Indian myth of Hindu and Buddha. Nandalal Bose ने सिस्टर निवेदिता की किस पुस्तक के चित्रों की साज सज्जा की थी? Indian myth of Hindu and Buddha Buddha. Nandalal Bose को भारत सरकार ने पद्म विभूषण सम्मान से कब सम्मानित किया था? तो उन्नीस सौ चौवन में। कब? उन्नीस सौ चौवन में। वर्ष उन्नीस सौ सोलह में nandalal bose ने अपनी किस जापानी चित्रकार से जापानी स्याही पेंटिंग की तकनीक सीखी थी? तो आराई कैंपो। nandalal bose ने हरिपुर पोस्टर चित्र उन्नीस सौ सैंतीस बनाने के लिए कौन सा चित्रण तकनीक अपनाए थे? कागज पर टेम्परा। शांति निकेतन की त्रिमूर्ति किसे कहा जाता है? nandalal bose, विनोद बिहारी मुखर्जी, राम किंकर बैज को शांति निकेतन के त्रिमूर्ति कहे जाते हैं। nandalal bose, विनोद बिहारी मुखर्जी, राम किंकर बैज। nandalal bose किस वर्ष लेडी हार्डिंग की अध्यक्षता में अजंता गुफा के चित्रों की प्रतिलिपियां बनाने गए थे? ये हर nandalal bose किस वर्ष लेडी हार्डिंग की अध्यक्षता में अजंता गुफा के चित्रों की प्रतिलिपि बनाने गए थे? उन्नीस सौ नौ से उन्नीस सौ दस तक। nandalal bose ने अपने किस शिष्य के साथ मिलकर भारतीय संविधान की पांडुलिपियां चित्रित की थी? तो राम मनोहर। कौन थे? राम मनोहर थे। nandalal bose का संबंध किस कला संस्थान से था? तो कला भवन शांति निकेतन से था। किस संस्थान से था? कला भवन शांति निकेतन। शांति निकेतन में मास्टर मोसाय और शिल्प आचार्य के नाम से कौन कलाकार जाना जाता है? nandalal bose। मास्टर मोसाय और शिल्प आचार्य के नाम से विख्यात हैं शांति निकेतन में। नव बंगाल स्कूल के प्रवर्तक किस कलाकार को माना जाता है? nandalal bose को। किसको? nandalal bose को। पहला भारतीय चित्रकार कौन था जिस पर सर्वप्रथम रंगीन वृत्त चित्र कलर डॉक्यूमेंट्री बनाई गई? nandalal bose पर। वह पहला भारतीय चित्रकार जिन्हें पद्म विभूषण सम्मान से सम्मानित किया गया nandalal bose को कब? उन्नीस सौ चौवन में। शांति निकेतन में करु संघ कला संस्थान की स्थापना किसने की? nandalal bose। कौन सी संस्था है? करु संघ संस्था है। चित्रकार nandalal bose को किस वर्ष पद्म विभूषण सम्मान से सम्मानित किया गया? तो पद्म भूषण सम्मान, वो पद्म विभूषण था, ये पद्म भू पद्म भूषण है, इसको आप लोग ध्यान से देखिएगा। उन्नीस सौ इकसठ में, और पद्म विभूषण उन्नीस सौ चौवन पाए थे और पद्म भूषण उन्नीस सौ इकसठ में पाए हैं।
nandalal bose किस कला आंदोलन में आंदोलन संबंधित कलाकार माने जाते थे? आधुनिक कला आंदोलन के। nandalal bose किन गुफाओं के भित्ति चित्रों से काफ़ी प्रभावित हुए? अजंता और बाघ गुफाओं से। वह भारतीय चित्रकार जिसने भारतीय संविधान की पांडुलिपियों को चित्रित किया है तो nandalal bose। कौन है? nandalal bose हैं। nandalal bose ने किस के सान्निध्य में रहकर chitrkala की शिक्षा प्राप्त की? अवनींद्रनाथ टैगोर। nandalal bose के पुत्र विश्वरूप बोस किस रूप में प्रसिद्ध है? छापा चित्र में। छापाकार विश्वरूप बोस ने कहाँ से रंगीन काष्ठ मुद्रण तकनीक का प्रशिक्षण लिया था? जापान से। कहाँ से? जापान से। रविन्द्रनाथ टैगोर के प्रसिद्ध काव्य ग्रंथ गीतांजलि के लिए कितने चित्र बनाए गए? किसने चित्र बनाए? nandalal bose ने। रविन्द्रनाथ टैगोर के प्रसिद्ध काव्य ग्रंथ गीतांजलि के लिए किसने चित्र बनाए गए हैं? nandalal bose ने बनाए हैं। लखनऊ, फैजाबाद, हरिपुरा कांग्रेस अधिवेशन के लिए पंडाल कौन सा चित्रकार चित्रित किया था? तो nandalal bose ने। कहाँ कहाँ? लखनऊ, फैजपुर और हरिपुरा कांग्रेस में। nandalal bose ने कौन सी प्रसिद्ध पुस्तक लिखी? रूपावली लिखी, शिल्पकला लिखी और शिल्प चर्चा, ठीक, या शिल्प चर्चा कहिए या शिल्प कथा कहिए। nandalal bose ने वर्ष 1921 में किसके साथ मिलकर बाघ गुफा की प्रतिलिपियां तैयार की? आशीष कुमार हल्दर और सुरेंद्र नाथ कर के साथ। nandalal bose ने अजंता गुफा से प्रभावित होकर कौन सा चित्र वाश टेम्परा तकनीक से कागज पर चित्रित किया? तो पदार्पण चित्र। nandalal bose का प्रसिद्ध चित्र जो अहिंसा का प्रतीक है, दांडी यात्रा, लिनोकट। nandalal bose ने अपने चित्रों को पहली बार कब प्रदर्शित किया? तो 1921 में। सबसे पहले कब प्रदर्शित किए? 1921 में। nandalal bose ने फैजपुर हरिपुरा कांग्रेस अधिवेशन के लिए पंडाल चित्र कब चित्रित किया था? तो 1937 में फैजपुर में और हरिपुरा में 1938 में। nandalal bose राष्ट्रीय ललित कला अकादमी नई दिल्ली के फेलो कब बने थे? तो 1956 में और उन्नीस सौ चौवन में इन्होंने पद्म विभूषण पाया था। लखनऊ, फैजपुर और हरिपुरा कांग्रेस अधिवेशन के पंडाल चित्रों का प्रमुख चित्रण विषय क्या था? ग्रामीण जनजीवन। लखनऊ, फैजपुर, हरिपुरा का जो इन्होंने पंडाल तैयार किया था उसमें जो चित्र बनाए थे वो ग्रामीण जनजीवन पर था। nandalal bose ने 1905 से लेकर 1910 की अवधि में, 1910 से लेकर उन्नीस सौ।
लखनऊ फैज फैजपुर हरिपुरा कांग्रेस अधिवेशन के पंडाल चित्रों का प्रमुख चित्रण विषय क्या था? रंग, ग्रामीण जनजीवन था। nandalal bose ने 1905 से 1910 की अवधि में चित्रकला डिप्लोमा कहाँ से प्राप्त की? कोलकाता आर्ट्स कॉलेज से 1905 से 1910 की अवधि में। शिल्प कथा शिल्प चर्चा रूपावली प्रमुख पुस्तकें किसने लिखी हैं? शिल्प कथा शिल्प चर्चा रूपावली प्रमुख पुस्तकें किसने लिखी? nandalal bose ने लिखी है। वर्ष 1950 में किस विश्वविद्यालय ने nandalal bose को डीलिट की उपाधि दी थी? तो बनारस हिंदू विश्वविद्यालय 1950 में। और nandalal bose की दो पुत्रियां जिन्होंने चित्रकारी में विख्यात अर्जित की है, गौरी, इस एक का नाम है गौरी भांज, दूसरे का नाम है जमुना सेन। nandalal bose कला भवन में किस वर्ष कला शिक्षक पद पर नियुक्त हुए? 1919 में। कला भवन में किस वर्ष इन्होंने अध्यापक बने थे? तो 1919 में। कला भवन संकाय विश्व विश्व भारती विश्वविद्यालय का प्रथम अध्यक्ष किसे नियुक्त किए गए? कला भवन संकाय में विश्व भारती विश्वविद्यालय का प्रथम अध्यक्ष किसे नियुक्त किए गए? nandalal bose, रविन्द्रनाथ टैगोर ले गए थे, वहाँ इनको बनाए थे। nandalal bose को किस वर्ष कला भवन संकाय विश्व भारती विश्वविद्यालय का प्रथम अध्यक्ष नियुक्त किए गए? 1922 में। कोलकाता विश्वविद्यालय ने nandalal bose को कब डिलीट की उपाधि दी थी? तो उन्नीस सौ सत्तावन में। कोलकाता विश्वविद्यालय कब इन्होंने डिलीट की उपाधि दी थी? उन्नीस सौ सत्तावन में। nandalal bose के पिता पूर्णचंद्र बोस क्या थे? दरभंगा रियासत के मैनेजर थे। nandalal bose का प्रसिद्ध चित्र पार्थ सारथी कहाँ पर है? भारतीय संग्रहालय कोलकाता में है। Parth Sarathi. Indian Society of Oriental Art Kolkata की छात्रवृत्ति प्राप्त करने वाले प्रथम छात्र कौन है? nandalal bose. यही पाँच सौ रुपये पाए थे, यही पाँच सौ रुपये से इन्होंने बनारस, मथुरा, वृंदावन की यात्रा की थी और वहाँ की कला संस्थाओं का अध्ययन भी किया था। nandalal bose के चित्रण का प्रमुख तकनीक माध्यम क्या था? वाश टेम्परा था। कौन सा भारतीय कलाकार अजंता कला शैली से सर्वाधिक प्रभावित हुआ? nandalal bose. पहली भारतीय महिला कला चितेरी जिन्होंने शांति निकेतन में वाटिका कला का विकास किया तो गौरी भान जो इनकी बेटी थी। बंगाल शैली के किस कलाकार ने एंजेलो एवं राफेल की अनुकृतियां तैयार की थी? तो nandalal bose. nandalal bose.
वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस में किस चित्रकार ने बड़ौदा के कीर्ति मंदिर में सुंदर चित्र बनाए थे? nandalal bose उन्नीस सौ उनतालीस में। विश्व भारती विश्वविद्यालय शांति निकेतन ने nandalal bose को कब दार्शनिकोत्तम उपाधि से सम्मानित किया? तो उन्नीस सौ बावन में। विश्व भारती विश्वविद्यालय शांति निकेतन nandalal bose को कब दार्शनिकोत्तम उपाधि से सम्मानित किया? उन्नीस सौ बावन में। nandalal bose के प्रमुख शिष्यों में से कौन थे? विनोद बिहारी मुखर्जी इनके शिष्य थे, रामकिंकर बैस थे इनके शिष्य, के जी सुब्रमण्यम थे इनके शिष्य, सत्यजीत रे इनके शिष्य थे, अमृतलाल बेगड़ थे इनके शिष्य, दिनकर कौशिक थे इनके शिष्य। सत्यजीत रे किस रूप से प्रसिद्ध हैं? फिल्म निर्देशक हैं सत्यजीत रे। nandalal bose को अपने किस चित्र पर Indian Society of Oriental Art Kolkata की प्रथम प्रदर्शनी में पाँच सौ रुपये का पुरस्कार दिया? सती पर। कौन सा चित्र था? सती पर पाँच सौ रुपये पे। वही पाँच सौ रुपये इन्होंने उत्तर भारत, मथुरा, बनारस और वृंदावन की यात्रा की थी। Indian Society of Oriental Art Kolkata की प्रथम प्रदर्शनी कब लगी थी? तो उन्नीस सौ आठ में। कब? उन्नीस सौ आठ में। nandalal bose की प्रसिद्ध पुस्तक शिल्पकथा कब प्रकाशित हुई? वर्ष था शिल्पकथा इनका उन्नीस सौ चौवालीस में। किस भारतीय कलाकार ने कहा था कि हम प्राणों के पुजारी हैं? nandalal bose. क्या कहा था? हम प्राणों के पुजारी हैं। nandalal bose ने अपना प्रसिद्ध इटालियन भित्ति चित्र दूल्हे की सवारी कब चित्रित की? उन्नीस सौ अट्ठाईस में। दूल्हे की सवारी इटालियन भित्ति चित्र था ये। शांति निकेतन की प्रसिद्ध कला चितेरी गौरी भांज किस प्रसिद्ध चित्रकार की पुत्री थी? nandalal bose. यह शांति निकेतन की प्रथम चितेरी मतलब लेडीज में प्रथम ये महिला थे जिन्होंने चित्रकारी वहाँ की थी। nandalal bose ने अपनी प्रसिद्ध चित्र दांडी मार्च उन्नीस सौ तीस में किस तकनीक में चित्रित की थे? लिनोकट तकनीक। दांडी मार्च जो है उन्नीस सौ तीस में जो बनाए थे वो किस तकनीक में थे? तो लिनोकट तकनीक में। nandalal bose का प्रसिद्ध चित्र शिव व सती किस तकनीक के माध्यम से बना है? तो वाश टेम्परा के। nandalal bose की मृत्यु कब हुई? उन्नीस सौ सड़सठ में कोलकाता में हुई। प्रमुख चित्र श्रृंखलाएं क्या क्या बनाए हैं nandalal bose? फौजपुर पोस्टर श्रृंखला है एक, हरपुरा पोस्टर श्रृंखला है जो कि फैजपुर यह उन्नीस सौ सैंतीस बनाए थे और हरपुरा उन्नीस सौ अड़तीस बनाए थे। इनका प्रमुख चित्र देख लेते हैं nandalal bose का। राधा का विरह, राधा का विरह, Head of Shiva, mother feeding her child, भारतीय कृषक, शिव और सती, उमा की तपस्या, पदामपड़ी पदामपड़ी, ए एबुल, कृष्ण और Arjun, mother feeding her child, mother feeding her child, भूमि भूमि जोतता हुआ किसान, प्रतीक्षा, पार्थसारथी, अभिसारिका, भूमि जोतता किसान, प्रतीक्षा, पार्थसारथी, अभिसारिका, सारंगी वाला, सरस्वती, सती, गरुड़ स्तंभ, श्री चैतन्य, सती का देह त्याग, शिव का विषपा विषपान, शिव का विषपान, शिव तांडव, शिव विलाप, कर्ण वार्षिपिंग, वर्षा से धुला हुआ कोलार्क, बुद्ध और मेनना गाधी गाधरी, बुद्ध और मेनना गाधरी, संथाली कन्या, सावित्री एंड यम, अभि अभिमन अभिमन्यु अभिमन्यु वध, भीष्म की सरसैया, ढोल वादक, बाउल, ढोल वादक बाउल, वीणा वादनी वीणा वादनी, मंगल कलश, भिखारी, बिरहानी, उमा, सुजाता, नटीर पूजा, नटीर नृत्य, माँ और शिशु, पांडव का हिमालय आरोहण, धूल हुआ कोलार्क, रिटर्न ऑफ the Buddha, अंधा बाउल। आइए अब इनके प्रमुख छापा चित्र देखते हैं।
प्रमुख छापा चित्र, छापा चित्र में डांडी मार्च जो लिनो कट में बनाए थे 1930 में, यह कहाँ है? नई दिल्ली में। अब्दुल गफ्फार खां का व्यक्तिगत चित्र बनाए थे लिनो कट में, यह उन्नीस सौ तीस में बनाए थे। हिरन लिनो कट प्रिंट 1930 में बनाए थे। ये सब छापा चित्र है। और इनका भित्ति चित्र देखें, दूल्हे की सवारी, चैतन्य का जन्म, गंगा अवतरण भित्ति चित्र। दोस्तों आज यहीं तक, कल हम लोग यामिनी राय के बारे में पढ़ेंगे। अगर हमारी क्लास आप लोग को अच्छी लगती हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों के पास शेयर करिए। अगर मान लीजिए क्लास थोड़ी लंबी हो जा रही है तो आप लोग ज़रूर देखिए, ऐसा ना हो कि इसमें फालतू चीज़ डाली गई हो, लेकिन जो भी चीज़ डाली गई एग्जाम के दृष्टि से मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। चलिए ठीक है, आज यहीं तक, धन्यवाद।